बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to our channel ICPHS ryk। आज हम सब्जेक्ट Biochemistry में चैप्टर एंजाइम का सिक्स लेक्चर पढ़ेंगे और आज के लेक्चर के कंटेंट्स हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी। ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि एंजाइम्स की एक्टिविटी के ऊपर अफेक्ट करते हैं, एंजाइम की एक्टिविटी के ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं और अगर असरअंदाज होते हैं तो किस तरह से असरअंदाज होते हैं। और आज के लेक्चर का रेफरेंस है आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 62 का। तो फैक्टर्स अफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी में जब हम देखते हैं तो हमें फर्स्ट फैक्टर मिलता है एंजाइम्स की कंसंट्रेशन का। एंजाइम्स की कंसंट्रेशन का एंजाइम्स की एक्टिविटी के ऊपर डायरेक्ट इफेक्ट होता है। वो कैसे? The rate of reaction is directly proportional to the concentration of enzyme. इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे एंजाइम की मिकदार बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हमारे जो रिएक्शन है उसका रेट भी बढ़ता जाएगा। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कहते हैं हम एक दूसरे के ऊपर डायरेक्ट इफ़ेक्ट होना, कि मतलब ये कि अगर एक चीज़ की कंसंट्रेशन या एक चीज़ की मिकदार बढ़ेगी तो उसके साथ साथ दूसरी, दूसरे जो दूसरी चीज़ है उसके ऊपर भी डायरेक्ट इफ़ेक्ट होगा, उसकी भी कंसंट्रेशन वैसे ही बढ़ेगी। लेकिन इस वक्त हमारे पास दो चीज़ें हैं, एक है एंजाइम की कंसंट्रेशन, दूसरी है एंजाइम की एक्टिविटी। तो जैसे जैसे एंजाइम की कंसंट्रेशन या एंजाइम की मिकदार बढ़ती जाएगी वैसे वैसे एंजाइम की एक्टिविटी भी बढ़ती जाएगी। ये है हमारा first factor. The rate of reaction is directly proportional to the concentration of enzyme. जैसे जैसे हमारे एंजाइम्स की कंसंट्रेशन या उसकी मिकदार बढ़ती जाएगी वैसे वैसे रिएक्शन का रेट भी बढ़ता जाएगा। आप सबको पता है कि एंजाइम्स बायोकैटलिस्ट हैं, एंजाइम्स बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होते हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये जो एंजाइम्स हैं, क्योंकि ये बायोकैटलिस्ट हैं, बायोलॉजिकल कैटलिस्ट हैं, तो ये स्पीड अप करते हैं रिएक्शंस को। ठीक है, तो जब ये रिएक्शंस को स्पीड अप करेंगे तो ये जितनी ज़्यादा इनकी कंसंट्रेशन होगी उतने ही ज़्यादा ये रिएक्शन को स्पीड अप करेंगे। उसके बाद है enzyme concentration in the body में फॉल और राइज ड्यू टू चेंजेस। अब एंजाइम्स की कंसंट्रेशन हमारी बॉडी में कम या ज़्यादा हो सकती है, उसकी वजह क्या होगी? उसकी वजह बहुत सारी हो सकती है, जैसे कि या तो उसकी सिंथेसिस ज़्यादा हो रही हो या फिर उसकी डिग्रेडेशन हो रही हो। अब ये सिंथेसिस और डिग्रेडेशन में, अ, उसकी बनना या उसका टूटना ये ज़्यादा हो सकता है या कम हो सकता है। अब इसके इस ये किस वजह से होगा? तो ये बहुत सारे हार्मोन्स और मेटाबोलाइट्स की वजह से, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से एंजाइम्स का बनना या टूटना हो सकता है और इसी की वजह से एंजाइम्स की एक्टिविटी के ऊपर भी इफ़ेक्ट हो सकता है। अब इस फैक्टर्स को देख, इस फैक्टर के इफ़ेक्ट को देखने के लिए ये आपके सामने ग्राफ है।
इसमें आपको दो लाइन नज़र आ रही हैं, एक है वर्टिकल, एक है हॉरिजॉन्टल। जो वर्टिकल लाइन है वो रेट ऑफ रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रही है, जो जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो एंजाइम की कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट कर रही है। और इन दोनों की एक्टिविटी का जो जो इन दोनों का जो ग्राफ आपको इन दोनों का जो प्रोपोर्शन शो कर रहा है वो बीच में इसके जो रेड लाइन आपको नज़र आ रही है वो है। इस ग्राफ का मतलब ये है कि जैसे जैसे एंजाइम की कंसंट्रेशन बढ़ती जाएगी वैसे वैसे रेट ऑफ रिएक्शन भी बढ़ता जाएगा। सेकंड फैक्टर है सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन। तो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन का क्या इफेक्ट होता है एंजाइम्स की एक्टिविटी पे? सबसे पहले तो ये कि सबस्ट्रेट क्या है, आप सबको पता है कि एंजाइम्स बायोकैटालिस्ट हैं, बायोलॉजिकल कैटालिस्ट हैं। इनका फंक्शन क्या है? इनका फंक्शन है रिएक्शन को स्पीड अप कर देना। अब जब ये रिएक्शन की हम बात करते हैं तो रिएक्शन में एक होगा रिएक्टेंट, दूसरा होगा प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट ज़्यादा जल्दी करवाते हैं एंजाइम्स। तो इस वक्त जो हमारे सबस्ट्रेट हैं वो वो रिएक्टेंट हैं जिनको एंजाइम जल्दी से प्रोडक्ट में कन्वर्ट करवाएगा। तो अब हम इस वक्त ये बात कर रहे हैं कि जो रिएक्टेंट हैं या जो सबस्ट्रेट हैं उसकी कंसंट्रेशन का कैसा इफेक्ट होता है। The rate of reaction is directly proportional to the concentration of substrate. अब रिएक्शन का जो रेट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट से। जैसे हमने पहले कहा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का क्या मतलब है, जैसे जैसे सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, जितने ज़्यादा आपके पास रिएक्टेंट होंगे एंजाइम उसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट करवाएगा, लेकिन अप टू द लिमिट, इसकी एक स्पेसिफिक लिमिट होगी जहाँ तक ये इसको रिएक्शन को कैरी आउट करवाएगा। उसके बाद ये उस सबस्ट्रेट के ज़्यादा होने पे इसका इफ़ेक्ट नहीं होगा। क्या मतलब है इस बात का? आपके सामने एक ग्राफ है जिसमें रेट ऑफ रिएक्शन है और सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन है। जो वर्टिकल लाइन है जो ऊपर जा रही है लाइन वो है रेट ऑफ रिएक्शन को शो कर रही है, और जो ये हॉरिजॉन्टल है वो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन को शो कर रही है। तो अब इसका मतलब ये है कि सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन, और अगर आप देखें तो ये रेड लाइन एक ख़ास एक ख़ास सिरे तक, एक ख़ास जगह तक ये सीधी जा रही है। तो इसका मतलब ये कि जैसे जैसे सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती जाएगी, जैसे जैसे आपके पास रिएक्टेंट ज़्यादा होते जाएंगे, आपका रेट ऑफ रिएक्शन भी बढ़ता जाएगा। लेकिन आपको नज़र आ रहा होगा इस रेड लाइन के ऊपर एक क्रॉस का साइन है, ये क्रॉस का साइन शो कर रहा है पॉइंट ऑफ सैचुरेशन, लेकिन एक ख़ास हद तक जहाँ पे आपका एंजाइम सैचुरेट हो जाएगा। हम क्या कहते हैं, एंजाइम्स करवा रहे हैं रिएक्शन को स्पीड अप, तो जितने ज़्यादा सबस्ट्रेट होते जाएँ तो एंजाइम का भी तो ज़्यादा होना ज़रूरी है। अगर एंजाइम की कंसंट्रेशन ज़्यादा नहीं हो रही है, सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो रही है, तो एक ख़ास जगह आएगी जहाँ पे सैचुरेशन हो जाएगी, आपके एंजाइम्स ऑक्यूपाइड होंगे, तो वो जो फर्दर रिएक्शन के ऊपर इफेक्ट नहीं करेंगे। तो ये ख़ास एक पॉइंट आता है, एक अप टू लिमिट आती है जहाँ तक ये जो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन है वो एंजाइम का रिएक्शन स्पीड अप करते रहते हैं।
फिर उसके बाद ये आपको लाइन सीधी नज़र आ रही होगी, रेड लाइन, जिसके साथ एरो करके लिखा हुआ है increasing concentration does not affect the reaction rate. जिसके बाद इस पॉइंट ऑफ सैचुरेशन के बाद अगर आपके सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ती जाएगी तो उसकी वजह से आपके रेट ऑफ रिएक्शन के ऊपर इफेक्ट नहीं पड़ेगा। थर्ड फैक्टर है इफ़ेक्ट ऑफ टेम्परेचर। टेम्परेचर का कैसे इफ़ेक्ट होता है एंजाइम्स की एक्टिविटी पे? अब टेम्परेचर का बहुत इफ़ेक्ट होता है। The rate of reaction increase with increase in temperature. ठीक है, जैसे जैसे टेम्परेचर बॉडी का बढ़ता है तो उसकी वजह से जो रेट ऑफ रिएक्शन है, जो एंजाइम्स की एक्टिविटी है, उसके ऊपर भी इफ़ेक्ट होता है और एंजाइम की एक्टिविटी भी बढ़ती है, लेकिन एक लिमिटेड रेंज है इसकी। Over limited range of temperature and on reaching a certain high temperature the enzyme activity start decreasing. और एक ख़ास एक्टिविटी होने, एक ख़ास टेम्परेचर होने के बाद जहाँ पर एंजाइम की मैक्सिमम एक्टिविटी शो होगी, उसके बाद क्या होगा, एंजाइम्स की एक्टिविटी डिक्रीज़ होने लग जाएगी। सबस्ट्रेट में हमने ये नहीं कहा कि डिक्रीज़ होगी, सबस्ट्रेट में हमने ये कहा कि उसके बाद उसके ऊपर इफेक्ट नहीं होगा। तो टेम्परेचर पे हम ये कह रहे हैं कि ख़ास हद तक एंजाइम की एक्टिविटी बढ़ेगी बढ़ेगी, फिर उसके बाद कम होने लग जाएगी। Usually the enzyme reaction in man occur best at around 37 degree Celsius, जो कि आप सबको पता है हमारे बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर है। उस नॉर्मल टेम्परेचर पे हमारे एंजाइम्स जो हैं वो बेस्ट एक्टिव होते हैं, which is the average normal body temperature. ये आपके सामने ग्राफ है, वर्टिकल लाइन शो करी है increasing enzyme activity, horizontal line show करी है टेम्परेचर को। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे एंजाइम की एक्टिविटी कैसी थी, फिर उसके बाद जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता गया बढ़ता गया तो ये एंजाइम की एक्टिविटी भी बढ़ती जा रही है। फिर एक ख़ास रेंज आ रही है, ख़ास पॉइंट आ रहा है जहाँ पे एंजाइम की एक्टिविटी पीक पे पहुँची हुई है, मैक्सिमम है, टॉप पे पहुँची हुई है। ठीक है, फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता गया तो ये एंजाइम की एक्टिविटी डिक्रीज़ होती गई, कम होती गई, ये वापस से लाइन जो है वो ग्राफ जो है वो नीचे को गिर रहा है। तो अब जो वो पॉइंट जहाँ पे इस एंजाइम की एक्टिविटी मैक्सिमम आपको शो होती हुई नज़र आ रही है वो कहलाता है ऑप्टिमम टेम्परेचर। ठीक है, तो हमने क्या कहा कि हमने कहा टेम्परेचर का इफ़ेक्ट होता है एंजाइम की एक्टिविटी पे। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाता है एंजाइम की एक्टिविटी बढ़ती जाती है, लेकिन एक ख़ास हद तक, उसके बाद उस ख़ास रेंज के बाद एंजाइम की एक्टिविटी कम होने लगती है। टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ एंजाइम की एक्टिविटी कम होती है। अब ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या है? The temperature at which an enzyme reaction occur fastest. वो टेम्परेचर जहाँ पे एंजाइम का रिएक्शन फास्टेस्ट हो वो कहलाता है ऑप्टिमम टेम्परेचर। तो ऑप्टिमम टेम्परेचर जब हम मैन की बात करते हैं तो होगा आपके पास 37, जिसकी रेंज आती है 35 टू 40। ये हम फर्दर टॉपिक्स में पढ़ेंगे। तो ऑप्टिमम टेम्परेचर जो है वो एंजाइम की एक्टिविटी का, अब हम वो कहते हैं जहाँ पे आपके एंजाइम मैक्सिमम एक्टिव होगा वो कहलाता है ऑप्टिमम टेम्परेचर।
Some plants enzyme act best at temperature around 60 degree Celsius. लेकिन ये बात हम करें ह्यूमन की, प्लांट में जो ऑप्टिमम टेम्परेचर है उसमें कुछ ऐसे भी एंजाइम हैं जो कि 60 डिग्री सेल्सियस तक भी अपने इफेक्ट, अपनी जो एक्टिविटी है वो शो करते हैं। एग्जाम्पल है आपके पास the DNA polymerase. DNA polymerase enzyme है जो कि आइसोलेट किया जाता है फ्रॉम अ बैक्टीरियम, उसका नाम है थर्मस। ये दी रम लिखा हुआ है, ये इसको, ये थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है इसमें, थर्मस इसका नाम है, थर्मस एक्वेटिकस इसका नाम है। और इस थर्मस एक्वेटिकस को हम, इसका, इस एंजाइम का दूसरा नाम जो है वो डीएनए पॉलीमरेज और थर्मस एक्वेटिकस को मिला के ऐसा भी कहा जाता है कि ये टैक है, थर्मस का टी और एक्वेटिकस का ए क्यू, तो ये टैक डीएनए पॉलीमरेज भी कहलाया जाता है। क्योंकि ये टैक है इस वजह से क्योंकि बैक्टीरियम थर्मस एक्वेटिकस से इसको आइसोलेट किया गया और ये है क्या, इसकी एक्टिविटी क्या है, तो ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है जिसकी वजह से हम इस एंजाइम को नाम देंगे टैक डीएनए पॉलीमरेज। और ये एंजाइम ग्रो करता है हॉट वाटर स्प्रिंग्स में और स्टेबल रहता है इवन एट 90 डिग्री सेल्सियस, 90 डिग्री सेंटीग्रेड तक ये स्टेबल रहता है। तो ये ऐसा प्लांट का एंजाइम है जो कि इस रेंज तक भी स्टेबल रहता है। तो इसका मतलब आपको ये पता चला कि ज़रूरी नहीं कि जो रेंज है वो ह्यूमन की वही प्लांट तक की भी रहे, तो कुछ वेरिएशंस जो हैं वो आपको मिलेंगे। इसके अलावा बहुत सारे जेनेटिकली इंजीनियर्ड बैक्टीरियाज भी मिलेंगे आपको, बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया में एंजाइम भी मिलेंगे जो कि इस रेंज तक भी, इस रेंज के टेम्परेचर तक भी स्टेबल होंगे और अपनी एक्टिविटी शो करेंगे। लेकिन जो ह्यूमन में जब हम बात करते हैं तो वो आपको ऑप्टिमम टेम्परेचर उसका 35 टू 40 डिग्री की रेंज में मिलेगा, जिसका हम अगर एक टेम्परेचर बताएं तो वो 37 डिग्री सेल्सियस तक ही होगा। तो आज हमने सिर्फ इतने फैक्टर्स करने हैं। नेक्स्ट जो फर्दर हमारे रिमेनिंग फैक्टर्स हैं वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।